तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो perfect world के नेक्स्ट इन नोवेल के एपिसोड नंबर 193 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी तक हमने पिछले एपिसोड में देख रखा कि कैसे alex ने चार Heavenly deities लेवल के बंदों को मार डाला होता है, जिसमें से ड्रैगन स्पैलो, मायुआन, हॉर्न ड्रैगन और गोल्डन एंशन एलिफेंट होता है, जो कि मारे जा चुके होते हैं। जिसके साथ हमें बाकी सारे बंदों को दिखाया जाता है, मतलब कि वहाँ पे और भी Heavenly deities के बंदे होते हैं, जैसे पीयूजी को ही देख लो, यहाँ पे टोटल में सेवन ग्रेट Heavenly deities आए हुए होते हैं, चार मारे जा चुके होते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ तीन बचे होते हैं, जो होते हैं डिकुन, एंसन ऐप और बिग जूम, वो वहाँ पे बचे हुए होते हैं और सभी लोग वहाँ से भागने लगते हैं। जिसके बाद दिखाया जाता है कि केओस एंसन मॉस्किटोज भी वहाँ से निकल चुके होते हैं और हमें बाकी सारे बंदों को दिखाया जाता है कि सारे इन सब नज़ारों को देख रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पे उन्होंने किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि alex एक्चुअली में बाकी के बचे हुए Heavenly deities का भी पीछा करके उन सबको मारने लगा, क्योंकि alex काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका था, वो बहुत ही इंजर्ड हो चुका था उस लाइटनिंग ट्रिबुलेशंस के कर्स के कारण, जिसके साथ दिखाया जाता है कि वो अपने रेलम सैटरिंग सिंबल्स का यूज़ करता है और उन सबका पीछा करना शुरू कर देता है। अभी बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग होता है क्योंकि इसकी वजह से वहाँ की वर्ड में क्रैक आने लगती हैं, वो उस वर्ड्स का ही यूज़ करके उसके पीछे जाने लगता है। इसके साथ बताया जाता है पिंक जू के बारे में, जो कि सबसे लास्ट में भागता है, मतलब तीन बचे हुए होते हैं, दो तो पहले ही भाग चुके होते हैं, लेकिन पिंक जू होता है वो लास्ट में भाग रहा होता है और वो अपने क्लान्स के रेसिडेंस के पास आ चुका होता है, जहाँ पे बहुत ही कम लोग मौजूद होते हैं। इसके साथ दिखाया जाता है कि alex भी उसके पीछे आ चुका होता है, जिसको देखकर पिंक जू कहता है कि ये यंगर जनरेशन है, इनका मेरे साथ कोई रिलेशन, इसका झगड़े के साथ कोई रिलेशन नहीं है, तो तुम उनके साथ कुछ भी मत करना। अब alex जो कि लाइटनिंग ट्रिबुलेशन से पूरी तरह से घिरा होता है, उसकी बोन्स तक टूट चुकी होती है, उसकी मेरिडियंस तक कह सकते हो कि उसमें भी डैमेज पड़ चुकी होती है, वो रेसिस्ट कर रहा होता है और वो अपने पार्ट्स का यूज कर रहा था ताकि खुद को रिकवर कर सके। और अभी alex उसी पिगजी की तरफ देख रहा होता है और दिखाया जाता कि वो उस पर अटैक करता, मतलब कि यहाँ पे किसी को वो नहीं छोड़ने वाला होता है, जिसके साथ वो अपने पावर्स का यूज करता है, उस पर अटैक कर देता है और यहाँ पे उसके मुंह से खून निकलने लगता है। पिगजी को पूरी तरह से पूरी तरह से कह सकते हो मरने की कगार पे आ चुका होता है। जितने के कल्टीवेटर्स थे वो सभी हैरान हो जा रहे थे कि ये बंदा इतना ज़्यादा डैमेज होने के बाद भी इस बंदे को छोड़ तक नहीं रहा है, जिसके साथ दिखाया जाता है कि वो उस बंदे को वहीं पर मार देता है, मतलब वो भी मारा जाता है, मतलब एक और Heavenly deities का बंदा मारा जाता है। जिसके बाद हमें एप माउंटेन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे नेटिव एप रेस रहा करते हैं और वहाँ पे वही एंशिएंट एप जो कि Heavenly डाइटी होता है भागकर आया होता है। उसके मुँह से खून की उल्टियाँ हो रही होती है और इस पर भी कर्स लगी हुई होती है। अगर वो उस कर्स एनर्जी के साथ अपने क्लान्स में जाएगा तो हो सकता है कि उसके क्लान्स वाले भी इससे डैमेज हो जाए और इससे मारे जा सकते हैं, जिसके कारण वो वहीं पे रुक जाता है। जिसके बाद वह जिसके बाद alex भी उस जगह पे आ जाता है ताकि वो उस एप को मार सके। उसके पास पहुंचने ही कहता है कि विशेष एप तो मुझे मारना चाहते थे ना, तो चलो आओ मुझे मारो। अब यहाँ पे वो एप काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ होता है, उसकी जो इंटरनल ऑर्गन्स होती है वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुकी थी, लेकिन फिर भी अपने क्लांस को बचाने के लिए अपने क्लांस में वो जाता नहीं है और यहाँ पे वो alex पे अटैक कर देता है अपने बैटल स्पीयर्स के साथ और वो उस पर अटैक कर देता है। लेकिन यहाँ पे alex भी बड़ी आसानी से उसका मुकाबला कर रहा होता है, वो ऐप काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका होता है, जिसके साथ दिखाया जाता है कि alex अपने डिवाइन प्रोटेक्शन सिंबल्स का यूज़ करके उस पर अटैक करता है और ये अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि वो बंदा वो ऐप इसको सहन भी नहीं कर पाता और एवरीथिंग मतलब हर एक चीज़ डिस्ट्रॉय हो जाती है। और यहाँ पे फिर से वो एंशिएंट एप मारा जाता है और यहाँ पे उसे मरने से पहले कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, मुझे विश्वास नहीं होता कि मैं इतने कमज़ोर से बंदे के हाथों मारा जा रहा हूँ। अब दिखाया जाता है कि वो भी मारा जाता है, मतलब एक और बंदा मारा जा चुका होता है, जिसके साथ दिखाया जाता है बाकी सारे बंदों को जो कि इन सब चीज़ों को देख रहे होते हैं। इसी के साथ हमें डीकुन को बताया जाता है जो कि आखिरी बचा हुआ बंदा होता है उन सेवन हेवनली deities में से एक। अब यहाँ पे alex उसको भी कैसे छोड़ने वाला था, वो भी उसके साथ उसके पीछे निकल पड़ता है, जिसके साथ हमें एक एंशिएंट पैलेस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कई सारे ब्रॉन्ज स्ट्रक्चर एक दूसरे पे लगे हुए होते हैं और यहीं पे वो आ जाता है जो कि डीकुन होता है और वो भी अभी उसी कर्स पैलेस को अपने कर्स को ठीक कर रहा होता है और कह सकता तो अभी अपने क्लांस वालों को डैमेज नहीं देना चाहता, उसको हर्ट नहीं करना चाहता, इसलिए वो वहाँ पर नहीं जाता। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वो उसी ब्रॉन्ज स्ट्रक्चर के पास बैठा हुआ होता है और तभी वहाँ भी alex आ जाता है, जिसको देखकर वो alex से कहता है कि तुम अभी ट्रिबुलेशंस को क्रॉस करो, लेकिन फिर भी तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरा पीछा करते हुए आ चुके हैं। तो यहाँ पे alex कहता है कि तुम्हें यहाँ पे अपने क्लैंस वालों के बारे में सोचना चाहिए, यहाँ पे मैं तुम्हें मार दूंगा। अब यहाँ पे alex की हालत के बारे में बताया जाता है कि उसकी हड्डियाँ टूटी हुई थी, उसके मसल्स पूरी तरह से क्या सकते हो चीथड़े उड़े हुए होते हैं, उसके ऊपर लाइटनिंग रेडियंस की अटैक से उससे काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका होता है और कह सकते हो कि यहाँ पे वो साथ में ट्रिबुलेशंस को भी फेस कर रहा होता है। डीकुन उससे कहता है कि मेरी जो कर्स पावर है उसे मैं कंट्रोल भी नहीं कर सकता हूँ और अभी मैं जिंदा भी नहीं रह पाऊंगा इस कर्स की वजह से, यहाँ पे मेरे जीने का कोई भी मतलब नहीं है, तो चलो अब मैं तुम्हें मार कर ही रहूँगा। ये देखकर सिया मतलब alex भी शौक हो जाता है क्योंकि यहाँ पे एक हेवनली डेटी अपनी जान की परवाह न करके अपनी लाइफ फोर्स को बर्न करके उससे साथ फाइट करने वाला होता है। जहाँ पे डीकुन उसे कहता है कि मैंने originally immortal palace great inheritance के बारे में सोचा था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये सभी इस तरह से ख़त्म हो जाएगा और मुझे पास एक अपॉर्चुनिटीज़ भी नहीं बचेगा। अब यहाँ पे alex उन सारी चीज़ों को सुन रहा होता है, वो भी कहता है कि तुम्हारे तो बहुत ही बड़े बड़े कह सकते हो यहाँ पे लालची बन चुके हो। जिसके बाद डीकुन भी यहाँ पे अपनी पावर्स, अपनी क्रूअल स्माइल, मतलब कहते हैं ना मरते समय जो अपनी आंखों में गम नहीं होता, सामने वाले को मार देना, वैसा ही वो अपने चेहरे को बनाकर alex की तरफ अटैक कर देता है और कहता है कि यार अब मैं मरने वाला हूँ तो तुम्हें क्यों ना मैं मौत के घाट उतार कर ला। इसके साथ ही कहा जाता है कि वो उस पर अटैक करता है, अपने Heavenly डेटी नेचुरल लॉस का यूज़ करता है ताकि वो alex को अंत अंत तक जाते तक में इतना मार दे या फिर मार दे या फिर कैसा इतना डैमेज दे दे कि वो कभी रिकवर ही ना हो पाए। इसके बाद दिखाया जाता है कि वो जैसे उसके पास पहुंचने वाला था, बंदे की किस्मत इतनी ज़्यादा खराब होती है कि जो उसे कर्स लगी होती है उसी कारण वो कर्स के कारण ही वो वहाँ पे मारा जाता है, उसकी सारी हड्डियाँ मतलब क्या सकते हो प्राइमोर्डियल स्पीड हर एक चीज़ डिस्ट्रॉय हो जाती है और वहीं पे मारा जाता है। मतलब इसके पास मौका भी नहीं मिला कि यहाँ पे वो अपने इस बदले मरने मरने से पहले वो alex पे अटैक भी कर सके। और फाइनली यहाँ पे सातों के सातों Heavenly डाइटी को alex ने मार दिया होता है, जिसके साथ दिखाया जाता है alex को जो कि काफ़ी ज़्यादा नर्वस होता है क्योंकि अभी Heavenly ट्रिबुलेशंस वहाँ पे कंप्लीट नहीं हुए होते और क्या सकता है alex अभी ब्रेक थ्रू के फेज पे होता है। वो नर्वस इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे उसका फाइनल मोमेंट होता है डिवाइन फ्लेम रियल में, जहाँ पे वो अपने third stand of immortal energy को ला सकता है। मतलब वो अपने इमॉर्टल मतलब दो इमॉर्टल एनर्जी आ चुकी होती है और alex यहाँ कोशिश कर रहा था कि उसे तीसरी इमॉर्टल एनर्जी भी मिल जाए जो कि उसे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बना देगी। और ये सिर्फ डिवाइन फ्लेम रियल में ही संभव है। अगर यहाँ पे वो ब्रेक थ्रू कर गया उसे नहीं तीसरी फ्लेम मिली तो यहाँ पे क्या सकते हो कि उसे कभी नहीं मिलने वाली, क्योंकि बताया जाता है नोवेल में कि यहाँ पे जो बंदा डिवाइन फ्लेम रियल में मतलब कह सकते हो कि alex बहुत ही पहले चाहता तो ब्रेक कर ब्रेक थ्रू करके नेक्स्ट स्टेज में जा पाता, लेकिन यहाँ पे उसने अपने थर्ड इमॉर्टल को बचाने के लिए ही अभी तक ब्रेक थ्रू नहीं किया होता है। जिसके साथ दिखाया जाता है ट्रिबुलेशंस को जो कि और भी और भी ज़्यादा भयंकर हो चुकी होती है। इसके बाद दिखाया जाता है सिया मतलब alex को जो चिल्ला कर कहता कि मुझे और भी स्ट्रॉन्गर बनना है। वहाँ पे फिर से वो सी ऑफ लाइटनिंग आने लगती है। यहाँ पे वो अभी third stand of immortal energy को बनाना चाहता है, जिसके साथ ही वो लाइटनिंग फिर से उसके ऊपर गिरती है और ये लाइटनिंग पहले से भी ज़्यादा खतरनाक हो चुकी होती है। इसके साथ हमें दिखाया जाता है कि ये सिलसिला चल रहा होता है और वहाँ पे वो अपनी अभी सबसे तक के अभी तक के सबसे हाईएस्ट कल्टीवेशन लेवल्स तक आ चुका होता है, मतलब अभी तक जितना मैं जिंदा होता है। इसके साथ दिखाया जाता है उसे बहुत बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, लेकिन फिर भी इतनी सब कोशिश करने के बाद भी उसे थर्ड इमॉर्टल एनर्जी नहीं मिल रही होती है। पूरी तरह से चीखने चिल्लाने लगता है और कहता है हेवंस की तरफ देखकर कि क्या वो यहाँ पे अपने थर्ड इमॉर्टल एनर्जी को नहीं पा सकता है। और वो कह सकता है कि हेवन को वो कहने लग दोष देने लगता है कि यार तुम मेरे साथ क्या कर रहे हो, लेकिन यहाँ पे वो हार नहीं मानना चाहता था और वो नर्वस होने लगता है, लेकिन फिर भी वो यहाँ पे एक ऐसा स्टेप लेता है जिसके कारण वो इस सबको कर सकता है। हमें बताया जाता है इमॉर्टल एंशिएंट ग्रेट इरास के बारे में कि वहाँ पर एक र्यूमर था कि जब भी कोई बंदा एक टेरिफाइंग ट्रिबुलेशंस को एक्सपीरियंस कर रहा होगा तो उस वक्त एक बंदा अपने इमॉर्टल एनर्जी को प्रोड्यूस कर सकता है जो कि उसके हाईएस्ट पीक तक उसे ले जाने में सक्षम रहेगी। और यहाँ पे सी हाउ हेवेंस की तरफ देखता है और कहता है कि क्या यहाँ पे कोई भी इमॉर्टल एनर्जी नहीं मौजूद है, लेकिन तभी दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक बहुत ही पावरफुल लाइटनिंग इमर्ज होने लगती है। मतलब क्या सकते हो अभी तक की सबसे पावरफुल लाइटनिंग आने वाली होती जिसको देखकर तो सी हाउ के मतलब alex के भी एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं, क्योंकि वो क्रिएचर्स काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं। और लाइटनिंग की वजह से क्या सकते हो वहाँ के आसपास के क्रिएचर्स में जान आने लगती है, वो सभी उसी की तरफ पागलों की तरफ बढ़ने लगते हैं। मतलब कि यहाँ पे alex पे फिर से एक पावरफुल लाइटनिंग गिरने वाली होती है। जिसके साथ दिखाया जाता है कि सी हाउ मतलब alex भी उसका फेस करने के लिए उसके सामने चला जा जाता है। इसी के साथ दिखाया जाता है कि वहाँ पे बहुत बहुत बड़ा धमाका होने लगता है। वो अपने पावर्स का यूज़ करता है ताकि वो उसको रेसिस्ट कर सके। alex की बोन्स, क्रैक्स, ब्लड हर एक चीज़ टूटने बिखरने लगती है, उसकी बाल तक बिखर जाते हैं। और यहाँ पे alex को दिखाया जाता है जो कि इतना सब करने के बावजूद मतलब कि उसने अपने लाइटनिंग ट्रिबुलेशंस, हेवनली ट्रिबुलेशंस को फेस करने के बावजूद भी अभी तक उसे कोई भी third stone of immortal energy का नामो निशान नहीं मिला होता है। वो यहाँ पे अपने पावर्स को देख रहा होता कि जो कि अभी फाइनल वाइटल एनर्जी पे आने लगी थी, जिसके कारण वो ब्रेक थ्रू करके ट्रू डेटी रियल में कदम रख सकता था और वो ब्रेक थ्रू करने के एकदम पे कगार पे होता है, जहाँ पे ये सारी चीज चल रही होती है। लेकिन तभी उसे एक बहुत ही अजब की फीलिंग आती है, मतलब क्या सकते हो कि उसे एक बहुत ही अजीब फीलिंग आने लगती है, गूज गूज बम्स वाली, और उसकी जो दिल होती है वो मानो रुकना ही बंद कर देती है, मतलब वो धड़कना ही बंद कर देती है, ऑक्सीजन उसको मिल नहीं पाती। और क्या सकते हो कि ऐसा लग रहा था जैसे कि वो यहाँ पे मारा जाएगा और उसे बहुत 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 ज़्यादा दर्द होने लगता है, उसके मुंह से खून निकलने लगता है, उसकी सारी हड्डियाँ तक टूट जाती है। विशेष बीट्स मतलब जितने भी बीस्ट होते हैं उस सब पे दहाड़ मार कर उस पर अटैक्स होने लगते हैं। और यहाँ पे दिखाया जाता है कि तभी आसमान से ना जाने कुछ उसे सप्रेस करने लगता है, उसकी जो हड्डियाँ टूट चुकी होती है उनमें से आवाज़ निकलने लगती है, जिसको देखकर alex शॉक हो जाता है। बताया जाता है हमें इस हेवनली ट्रिब्यूशंस के बारे में कि एक समय ऐसा भी आएगा जब यहाँ पे एक बहुत ही पावरफुल हेवनली ट्रिब्युलेशंस आएगा, जिसके साथ कई सारे टेरिफाइंग क्रिएचर्स भी रोल करते हुए वहाँ पे आएंगे और वहाँ पे उस लाइटनिंग में मर्ज होकर आएंगे, जिसके साथ दिखाया जाता है कि वहाँ पे बहुत सारी सुपर नेचुरल थिंग्स होना शुरू हो जाती है। वहाँ पे एक अलग ही एनर्जी आने लगती है जो कि इमीडिएटली alex की तरफ बढ़ने लगती है। और दिखाया जाता है कि alex जो कि काफ़ी ज़्यादा डैमेज था, कह सकते हो इंजर्ड हो चुका होता है, उसके तरफ फिर से अटैक आने लगता है। और यहाँ पे ये देखकर alex फिर से कहता है कि क्या तुम सच में लगता है कि तुम मुझे रोक सकते हो, मतलब यहाँ पे बहुत ही लंबा चल रहा होता है नोवेल से, तो मैं इसको डिटेल में बता रहा हूँ। जहाँ पे दिखाया जाता है कि वो फिर से आखिरी दफ़ा उस हेवनली ट्रिबुलेशंस को फेस करने के लिए निकल पड़ता है। वो अपनी सारी टेक्निक्स को रिलीज करता है ताकि वो उसको मार सके, जिसके साथ दिखाया जाता है कि वहाँ पर स्नो वाइट ब्लेड की कुछ आती है जो कि उसके साथ ही आकर टकरा जाती है और एक्चुअली में वो गिलोटिन होती है। मतलब गिलोटाइन मतलब कह सकते हो किसी को मारना मान मतलब पुराने ज़माने में जब नाइनटीज एटीन हंड्रेड का समय होता है तो अंग्रेज़ों में गिलोटीन ही सज़ा का रूप दिया जाता है, जहाँ पे एक बंदे को गर्दन काट कर मारा जाता है। आप समझ गए होंगे मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। वैसा ही यहाँ पे सीन अपीयर हो रहा होता है। यहाँ पे ये देख कर तो जितने बंदे थे वो सभी पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं और वो गिलोटीन समझ लो तो alex को भी दिया जा रहा होता है, उसकी बॉडी कह सकते हो पूरी तरह से डैमेज हो जाती है, वो अटैक्स आती है वहाँ पे उसकी बॉडी के चिथड़े उड़ जाते हैं, उसकी जो प्राइमोडियल एनर्जी स्पीड होती है वो भी यहाँ पे समझ लो तो खत्म सी होने लगी थी। मतलब अगर वो पूरी तरह से खत्म हो जाती तो alex फिर से मारा जाता, लेकिन यहाँ पे वो उसको रोकने की कोशिश कर रहा था। वो क्या था, मैं मैं हार नहीं सकता हूँ, मैं कैसे भी करके हार नहीं सकता। वो वो जोर से चिल्लाने लगता और चीखने लगता और क्या था कि मैं मैं कभी भी अपने आप को फिर से मरने नहीं दूंगा। इसके साथ दिखाया जाता है कि वो अपने जो दो इमॉर्टल एनर्जी पहले से उसने बना रखे थे उन सबको रिलीज करता है और वहाँ पे एक लाइटनिंग रेडियस जैसी कुछ अपीयर होती है जो कि अपने उन्हीं दो इमॉर्टल एनर्जी को रिलीज करने की वजह से हुई होती है। वहाँ पे वो फिर से चिल्लाने लगता है और कहता कि मैं मर नहीं सकता, मेरे पास अभी भी नाइन हेवन से जो कि लाइटनिंग ट्रिबुलेशन लिक्विड से ऐसा कभी नहीं हो सकता, मैं यहाँ पे मरने के कगार पे नहीं, मैं मर नहीं सकता, मेरे पास और भी चीज़ें हैं। वो अपनी फुल्ली जितनी भी मिस्टीरियस चीज़ें होती है सबको निकाल लेता है, क्योंकि वो अभी क्या सकता हूँ अगर जहाँ सा भी लापरवाही करेगा तो वो मारा जाएगा। जिसके साथ दिखाया जाता है कि तभी वहाँ पे जो ग्रेट डाउट गिलोटीन होता है वहाँ पे चेंज होने लगती है और सिहाओ को एक ट्रायल में भेज दिया जाता है और तभी वहाँ पे एक आवाज़ आने लगती है और बताया जाता है कि वहाँ पे alex यहाँ पे ट्रू सेल्फ रियलम मतलब एक ट्रू डाइटी में तब्दील होने लगता है, मतलब कि ब्रेक थ्रू में आया होता है। और इसी के साथ दिखाया जाता है कि जो गिलोटीन होता है जो कि ग्रेट डाउन में तब्दील हो चुकी होती है इन सारे प्रोसेस में, जो कि उसने अपने दो इमॉर्टल एनर्जी को रिलीज करी होती है, वहाँ पे इसी के कारण एक तीसरा इमॉर्टल एनर्जी भी बनना शुरू हो जाती है जो कि एक वाइट जेड की तरह लग रही होती है। वो उसकी बॉडी की तरफ लिपटने लगते हैं। मतलब क्या सकता कि यहाँ पे alex ने अपने थर्ड मिस्टीरियस मिस्टीरियस एनर्जी को वहाँ पे गैदर करने में कामयाब हो गया होता है। बताया जाता है कि जो डिवाइन फ्लेम रियल है उसमें ही ऐसा कर सकता है और तीन तीन इमॉर्टल एनर्जी को रखना ये ग्रेटेस्ट अकम्प्लिशमेंट माना जाता है, मतलब ये बहुत ही ग्रेटेस्ट माना जाता है, इससे ऊपर कुछ कर ही नहीं सकता। जिसके साथ दिखाया जाता है कि सिहाओ यहाँ पे alex सारी चीज़ें समझ जाता है कि ऐसा उसने क्या है, वो खुद से क्या आता है कि वो इस पे फाइनल मूवमेंट पे सक्सीड हो गया। मतलब अगर वो लास्ट मूवमेंट पे अपनी इमॉर्टल एनर्जी को, दोनों इमॉर्टल एनर्जी को रिलीज न करता तो क्या सकता हो कि वो अपने थर्ड इमॉर्टल एनर्जी को बनाने में कामयाब न हो पाता। फाइनली यहाँ पे इसी के साथ उसकी जितनी भी प्रीवियस इंजरीज थी वो सभी हील होना शुरू हो जाती है और ये सीन एक्सट्रीमली शॉकिंग होती है, जो टूटी हुई हड्डियाँ होती है फिर से बनना शुरू हो जाती है और क्या सकते हो कि ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है और सी हाउ अपने आप को और भी स्ट्रॉन्गर महसूस कर पा रहा होता है। ये प्रोसेस और भी लंबा चलने लगता है, नेवर स्टॉपिंग बन चुकी होती है। उसकी जो पावर्स होती है वो ट्रू डेटी लेवल्स के इनिशियल स्टेज पर आ चुकी होती है। मतलब वो पहले ड्रीम फ्लेम रियलम पे था, अब वो आ चुका है ट्रू डेटी रियलम पे, जिसके बाद वो डिवाइन फ्लेम मतलब हेवनली डाइटी लेवल्स पे आ जाएगा। जिसके बाद दिखाया जाता है कि उसकी पावर्स बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ने लगती है और जितने भी बंदे उस नज़ारे को देख रहे होते हैं सारे लोग शौक हो जाते हैं और कहते हैं कि इसने तो अभी ही ब्रेक थ्रू किया लेकिन इसकी स्ट्रेंथ तो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती है। इसके बाद दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक बहुत ही पावरफुल बीम ऑफ लाइट उसके तरफ जाती है जो कि ट्रू सेल्फ रियलम की होती है और इसके अंदर डिवाइन पावर्स आने लगती है, जिसके कारण alex की कपड़े भी बर्न हो जाते हैं, उसकी जो शरीर होती है वो किसी जेड की तरह चमक रही होती है और वो पूरी तरह से मैजिकल फोर्स फ्लोरिशिंग में डूब चुका होता है। इसके साथ दिखाया जाता है कि वो immediately mid stage true deity realm में ब्रेक थ्रू कर जाता है, जिसको देखकर तो सारे के सारे बंदे हैरान हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे alex ने यहाँ पे ट्रू डेटी रियलम में कदम रखा था लेकिन ब्रेक थ्रू करके सीधे वो मिड स्टेज पे आ चुका होता है। बताया जाता कि ऐसा क्यों, क्योंकि हमने पहले से ही जान रखा था कि सी हाओ ने अपने डिवाइन फ्लेम रियल में भी बहुत ही पावर्स को अपने अंदर कंज्यूम करके रखा था, उसको सप्रेस कर रखा था ताकि वो इमॉर्टल एनर्जी को पा सके। इसी के कारण उसने इतना ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम कर लिया था कि वो ब्रेक थ्रू करने के बाद ही मिड स्टेज पे आ चुका होता है, जिसके कारण उसकी पावर्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लग चुकी होती है और उसके कारण जितने भी बंदे होते हैं वो पूरी तरह से हैरत में जा चुके होते हैं, किसी को विश्वास नहीं हो रहा होता। इसी के साथ हमारा ये एपिसोड खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अभी के फिलहाल मैं कुछ दिनों तक मतलब संडे तक एक एक वीडियो ही डालूंगा, जिसके बाद मैं दो करूंगा और जैसे जैसे सपोर्ट बढ़ता जाएगा मैं तीन, चार और पाँच तक भी ले आने वाला हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।